हेलो दोस्तो वेलकम टू दी कॉमिक जून जब करन जोहर ने तबू से कहा तुम्हें वेस किया गया आमीर खान की मूवी फना में तबू ने रिपलाई दिया मैं किसी से उसके फिल्म नहीं चीनना चाहती थी तो क्या है पूरी स्टोरी आईए जानते हैं कॉफी विद करन के एपिसोड में तबू ने बात किया कि उन्हें नजर अंदास कर दिया गया था पॉपूलर डिरेक्टर और प्रेडूसर ने ये एक राज बन गया बॉलिवूड की स्टार तबू वन अफ दी मोस्ट वर्सेटल एक्टर इन दी फिल्म इंडस्री क्यों उन्होंने चूज के एक बेतुकासा सपोर्टिंग रोल फना जैसी मोवी में डिरेक्टर बाइ कुनाल कोली क्रोनिकल लफ स्चोरी है टेरेरिस और कश्मीर के एक मासुम लड़की के बीच तबू का रोल था एक ओफिसर का जो टेरेरिस को ट्रैक करती है कफी विद करन 2007 में तबू से पूछा गया था उनके मूवी के रोल के बारे में होस करन जोहर के द्वारा करन पूछते हैं तबू से तुम्हारी तारीफ हर बड़ा बैनर करता है लेकिन तुम्हें वो लोग अपनी मूवीज में नहीं लेते हैं तबू कहती है अब मैं इसमें क्या कर सकती हूँ वो लोग मुझे अपनी मूवीज में नहीं लेते हैं तो क्या मैं उन लोगों को कॉल करके पुछू क्या कोई रोल है मेरे लिए करन ने कहा ये तुमने किया हुआ है फिर तबू ने जवाद दिया वो लोग मुझे कॉल करते हैं मेरी फिल्म देखो लेकिन मुझे कभी चांस नहीं दिया कॉल बैक करने को मैं हमेशा सोचती हूँ के मुझे कास करेंगे अपनी नेक्स फिल्म में लेकिन मुझे कास नहीं किया जाता करन ने फिर से एक बार फना की बात करते हुए कहा तुमने में स्ट्रिम फिल्म किया है फना तुमें वेस किया गया है उस मूवी में क्योंके तुम बहुत ज़्यादा टैलेंटेड हो ऐसे रोल्स के लिए तबू ने कहा मुझे नहीं लगता मुझे वेस किया गया मुझे पदा है मैंने कैसा रोल किया है मेरी कोई इच्छा भी नहीं है किसी का रोल छीनने में मैं जितना भी की ठीक ठाकी था तबुने अपने करियर में बहतरीन फिल्म में की है क्रिटिकली बहुती पॉजिटिव रिस्पॉंस था जैसे चाची 420, हम साथ साथ है नेम सेक, मकबूल, हैदर, दिरिश्यम हाल ही में रिलीज हुई बूल भुलेया 2 जोकि एक ब्लॉक बस्टर साबित हुई बॉक्स ओफिस पर तब उजल्दी फिर से दिखने वाली है दिरिश्यम 2 में अजय देवगन के साथ तो इस बारे में आपकी क्या रहा है कमेंट सेक्शन बर जरूर बताए और आखिर में छोटी सी रिक्वेस्ट तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करनेगी तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में